हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है भारतीय रेल के महत्वपूर्ण प्रश्न करंट अफेयर 2019 PART II। इससे पहले मैंने PART 1 अपलोड किया था, वो बहुत सारे लोगों ने देखा और उसके डिमांड के बाद अब PART 2 जो है अपलोड करने जा रहा हूं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ से जितने भी क्वेश्चन मैंने लिए हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। पीडीएफ जो है उसको ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है, तो वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो देखिए आज का पहला प्रश्न है, बहुत ही सिंपल सिंपल प्रश्न लिए हैं, दोनों को मिलाकर लिया, मतलब करंट अफेयर भी लिया और पुराने क्वेश्चन भी लिए हैं जो पूछे जाते हैं अक्सर एग्जाम के अंदर। तो भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई थी? ये कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर है कलकत्ता में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि सबसे लंबी रेलवे प्लेटफॉर्म कहां पर है? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि सबसे लंबी रेलवे प्लेटफॉर्म है गोरखपुर में, ठीक। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है कि भारत में किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये है मेघालय। मेघालय में अभी तक रेलवे लाइन नहीं है। स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट किन्होंने प्रस्तुत किया था? तो स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट जो है प्रस्तुत किया था जॉन मथाई ने, ठीक है, नाम याद रखिएगा, जॉन मथाई ने पहला रेलवे बजट प्रस्तुत किया था। भारतीय रेल का स्लोगन क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारतीय रेल का स्लोगन क्या है, ठीक है, मोस्ट आईएमपी टिक लगा लीजिएगा। तो भारतीय रेल का स्लोगन है राष्ट्र की जीवन रेखा। क्या है? राष्ट्र की जीवन रेखा। भारत का सबसे लंबा रेलवे पुल कहां बना है? अभी भी का न्यूज है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी, ठीक है, ये बना है असम के बोगीबिल में, ठीक है। तो भारत का सबसे लंबा रेलवे सड़क पुल कहां बना है? बोगीबिल, असम बोगीबिल में। प्रधानमंत्री ने क्या किया था? 25 डेट भी बता देता, 25 दिसंबर 2018 को असम को क्या किया, समर्पित किया ये पुल, क्योंकि ये पुल बहुत टाइमों से क्या हो रहा था, बनने की कोशिश हो रही थी लेकिन नहीं बन पा रहा था, ठीक। तो 25 दिसंबर 2018 को क्या किया प्रधानमंत्री ने, इसे बनाकर असम को समर्पित कर दिया। यह सेतु जो है ये डिब्रूगढ़ और धेमाजी जिलों के बीच में बना हुआ है। कहाँ? डिब्रूगढ़ और धेमाजी जिलों के बीच में, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा नोट डाउन कर लीजिएगा। और एक चीज इसमें पूछा जा सकता है कि कौन से नदी पर बना है, तो ब्रह्मपुत्र नदी पर बना है। कौन सी नदी पर? ब्रह्मपुत्र नदी पर बना है। एक चीज और पूछा जा सकता है कि ये कितना लंबा है, तो ये भी लिख लीजिएगा 4.94 किलोमीटर। कितना लंबा है? तो 4.94 किलोमीटर इसकी लंबाई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए इतने पॉइंट इसके बनते हैं, ठीक है, पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर में। सातवां प्रश्न है कि 6 दिसंबर को रायबरेली, रायबरेली में मॉडर्न कोच फैक्ट्री में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कितने कोच को हरी झंडी दी, यानी कौन से कोच को हरी झंडी दिखाई है? तो देखिए ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये दिखाई है उन्होंने 900वें कोच को हरी झंडी दिखाई है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा।
हाल ही में चर्चा में रही मधुमक्खी ध्वनि प्रणाली योजना का उद्देश्य क्या है? देखिए, मधुमक्खी ध्वनि प्रणाली योजना का जो मुख्य उद्देश्य है आप समझ नहीं पाएंगे यहाँ पर जब ऑप्शन आप देखोगे तो, ठीक है, क्योंकि मधुमक्खी ध्वनि प्रणाली योजना का उद्देश्य क्या है तो आप अक्सर ऐसे क्वेश्चनों में कंफ्यूज जाते हैं। तो देखिए, इस योजना का जो मकसद है वो है रेल की पटरियों से हाथियों की रक्षा करना, क्योंकि बहुत हाथियां ऐसे होते हैं जो रेल की पटरी पर आ जाते हैं और कटकर मर जाते हैं, ठीक। तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल देख लीजिए क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो रेल मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि हाथियों को रेल की पटरियों से दूर रखने के लिए असम में लागू की गई मधुमक्खी ध्वनि प्रणाली योजना का देश के अन्य क्षेत्रों में विस्तार किया जाएगा, क्योंकि ये सफल हुआ। तो देखिए, गोयल ने कहा है कि प्रणाली 2017 में प्रयोग के तौर पर शुरू की गई। इसके तहत हाथियों को पटरियों से दूर रखने के लिए मधुमक्खियों की रिकॉर्ड की गई ध्वनि चलाई जाती है। क्या की जाती है? मधुमक्खियों की रिकॉर्ड की गई ध्वनि को चलाया जाता है, ठीक। और गोयल ने कहा कि ये प्रणाली बहुत सफल ही रहा और इससे अन्य क्षेत्र में लागू किया जाएगा। देखिए, ये प्रणाली जो है मधुमक्खियों की जो रिकॉर्डेड ध्वनि है, ये जो ट्रेन की पटरियों पर लगाया जाता है तो 600 मीटर तक ये सुनाई देता है, बहुत तेज ध्वनि होता है, 600 मीटर दूर तक आवाज इसकी जो है सुनाई देती है, ठीक है। तो ये असम में जो है चालू हुआ था, उसके बाद शायद सब जगह लगाया जाएगा इस प्रकार की प्रणाली, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। हरियाणा के किस जिले में रेल कोच रिफर्बिश फैक्ट्री स्थापित की जाएगी? रिफर्बिश फैक्ट्री का मतलब है फिर से टूटे फूटे जितने भी कोच हैं उनको रिफर्बिश मतलब दोबारा से बनाया जाएगा और उसको स्थापित किया जाएगा, यानी फिर से चलाया जाएगा। तो ये कहां पर है चालू किया गया? तो ये सोनीपत में चालू किया गया, 500 करोड़ की लागत से चालू किया गया है। कितने? 500 करोड़ की लागत से चालू किया है। और रेल प्रधानमंत्री ने इसकी जो है आधारशिला रखी है। किसने? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आधारशिला रखी है। दसवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। सुरंग के भीतर देश का पहला रेलवे स्टेशन कहाँ है? सुरंग के भीतर जो है देश का पहला रेलवे स्टेशन कहाँ बनाया गया है? तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कहाँ बनाया गया है। तो ये बनाया गया है हिमाचल प्रदेश के केलोंग में। ये एक मोस्ट आईएमपी प्रश्न है, ठीक है। तो देखिए इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं। तो हिमाचल प्रदेश के केलोंग में बनने वाला यह रेलवे स्टेशन समुद्र से 3000 मीटर की ऊंचाई पर है। यह भी याद रखिएगा कि 3000 मीटर की ऊंचाई पर बना है। यह चीन भारत सीमा के लिहाज से रणनीतिक महत्व के बिलासपुर मनाली लेह रेल मार्ग का हिस्सा है। यह भी याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। बिलासपुर मनाली लेह रेल मार्ग, ठीक। उत्तर रेलवे के मुख्य निर्माण अभियंता डी आर गुप्ता ने इस संबंध में पीटीआई भाषा में बातचीत की। केलोंग हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले का प्रशासनिक केंद्र है। यह मनाली से 26 किलोमीटर और भारत तिब्बत की सीमा से 120 किलोमीटर दूर है, ठीक है। तो याद रखिएगा। कॉर्नोट पुरस्कार किसे दिया गया है? तो कॉर्नोट पुरस्कार जो है इंपॉर्टेंट पुरस्कार है और रेल वाले सेक्शन से है, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है और पूछा जा सकता है। तो ये किसको दिया गया है? तो पीयूष गोयल को दिया गया है, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार हमने किया हुआ भी है, लेकिन ये रेलवे से संबंधित है, इसलिए आप याद रखिएगा। देखिए, जनवरी 2019 में केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल को वर्ष 2018 के कॉर्नोट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह सम्मान उन्हें सतत ऊर्जा समाधान की दिशा में उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया गया। यह भी पूछा जा सकता है। यह पुरस्कार अमेरिका के पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय के Kleinman centre for energy policy के द्वारा प्रदान किया जाता है। तो ये भी पूछा जा सकता है, तो ये भी नोट डाउन कर लीजिएगा। वैसे आपको पीडीएफ में ये सब चीज मिल जाएगा, ठीक है। रेल मंत्रालय को कौन सा पुरस्कार 2 अक्टूबर को दिया गया? तो रेल मंत्रालय को कौन सा पुरस्कार 2 अक्टूबर को दिया गया है? तो यह है स्वच्छता ही सेवा। यह पुरस्कार जो है 2 अक्टूबर को रेल मंत्रालय को दिया गया है, ठीक है। तो नोट डाउन कर लीजिएगा। प्रोजेक्ट उत्कृष्ट योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? तो प्रोजेक्ट उत्कृष्ट योजना जो है वो भारतीय रेल के द्वारा शुरू की गई है। 4 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे इसके तहत, ठीक है। लागत जो है 4 अरब रुपए की है। उत्कृष्ट योजना के अंतर्गत में क्या किया जाएगा? 640 उत्कृष्ट रेक जो है वो तैयार किए जाएंगे अपने मेल एक्सप्रेस के लिए, उनके उन्नयन के लिए, ठीक है। और मार्च 2019 में 140 रेक विकसित कर लिए जाएंगे। मार्च 2019 तक 140 रेक जो है वो कर लिए जाएंगे, ठीक है। तो ये इनका लक्ष्य है। और 4 अरब रुपए ये इसके अंदर उत्कृष्ट योजना के अंतर्गत डालेगी भारतीय रेल। मानव रहित क्रॉसिंग मुक्त रेलवे जोन कौन सा बन गया है? देखिए मानव रहित का मतलब है कि ये अगर क्रॉसिंग है, यहाँ पर जो है क्रॉसिंग हो रहे हैं, तो यहाँ जो फाटक पे बैठता है तो वो खाली रहते थे पहले, ठीक है। अब क्या होगा कि वहां पर कोई बैठेगा या तो इनको बंद कर दिया जाएगा, ठीक। तो ऐसा कौन सा जोन बन गया जो पूर्णतः मानव रहित क्रॉसिंग मुक्त हो चुका है? तो ये बन गया दक्षिण रेलवे। कौन बन गया? दक्षिण रेलवे। दक्षिण रेलवे के अंतर्गत में जो जोन आते हैं, डिवीजन आते हैं, चेन्नई आता है, तिरुवनंतपुरम आता है, तो ये सब कुछ इसके अंतर्गत आते हैं। तो ये 14 क्वेश्चन जो है PART II के अंदर था, और भी अगर इसके पार्ट बनेंगे तो अपलोड किया जाएगा, ठीक है। तो अभी ये 14 क्वेश्चन को आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा अपने कॉपी में, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिएगा, लाइक करिएगा, ठीक है। लाइक करने से मोटिवेशन मिलता है ताकि और अच्छे से अच्छा वीडियो जो है अपलोड किया जा सके, ठीक है। और सब्सक्राइब जिन लोगों ने नहीं किया होगा तो वो सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, क्योंकि इसी के रिगार्डिंग अच्छे अच्छे वीडियोस रेलवे संबंधित आते रहेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।